Hello friends, welcome back to my channel master crafter. Friends, आज के वीडियो में हम ये skirt बनाएंगे और ये skirt मैं ऑर्गेन्जा फैब्रिक का बना रही हूँ। ऑर्गेन्जा फैब्रिक आजकल बहुत ज़्यादा ट्रेंड में है, इसकी साड़ी भी बहुत ज़्यादा ट्रेंड कर रही हैं, तो इसी फैब्रिक से हम ये skirt बना रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। इसके लिए ये मैंने ऑर्गेन्जा फैब्रिक लिया है और ये मैंने तीन मीटर लिया है और इसके साथ ये मैंने सिल्क का लाइनिंग पीस लिया है। ये ऑर्गेन्जा फैब्रिक है इसलिए ये बहुत ही ट्रांसपेरेंट होता है और इसके नीचे से जो भी फैब्रिक हम लगाते हैं वो उसमें से दिखता है, तो हम ये शाइनिंग वाला लगा रहे हैं, इसलिए मैंने ये सिल्क का फैब्रिक लिया है। तो सबसे पहले हम इस सिल्क के फैब्रिक पर कटिंग करेंगे। तो इसको हम ओपन कर लेते हैं। ये भी हमारा तीन मीटर है और अब हम इसको डबल फोल्ड कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने इसको डबल फोल्ड कर लिया है और इस साइड से ये ओपन है और दूसरी साइड से ये ये बंद है। यहाँ से हम इसको पलटेंगे क्योंकि हमें इसको ट्रायंगल शेप में रखना है, तो हमें जो खुली साइड है वहीं से इसको ट्रायंगल बनाना है। कॉर्नर को हम अच्छे से दबा लेंगे। वेस्ट का मेज़रमेंट देखते हैं। तो हमें वेस्ट का मेज़रमेंट नहीं लेना है, यहाँ पर हमें हिप का मेज़रमेंट लेना है और हम साथ में लूजिंग भी रखेंगे। तो यहाँ पर मैंने टेन इंच पर मार्क किया क्योंकि इसका हिप थर्टी एट इंचेस है और इसमें मैंने फोर इंच लूजिंग के लिए दिया है। तो ये टोटल चालीस इंच हो गया है। तो उसका हम फोर पार्ट लेंगे जो टेन इंच है। इसके बाद हम ऊपर कॉर्नर से भी देख लेंगे। तो ये दोनों तरफ तेरह तेरह इंच पर हम मार्क कर लेंगे और अब हम यहाँ से टेप को रखेंगे और टेन इंच पर गोलाई में मार्क करेंगे। इसके बाद हम इसकी लेंथ देख लेते हैं। तो इसकी लेंथ भी हमें चालीस इंच चाहिए है।
और ये हमारा लाइनिंग पीस है, नीचे लगेगा ये, तो इसमें हम टू इंच कम रखेंगे। तो यहाँ पर मैंने थर्टी एट इंच उसको लिया है। जो हमारा मेन फैब्रिक रहेगा वो हम चालीस इंच तक रखेंगे। तो यहाँ पर मैंने थर्टी एट इंचज़ पर अड़तीस इंच पर मार्क कर लिया है। और इसी तरीके से हम ऊपर कॉर्नर से टेप को रखेंगे और अड़तीस अड़तीस इंच पर हम मार्क करते जाएंगे। इस तरीके से हमें टेप को कॉर्नर पर रखना है और पूरे राउंड पर हम अड़तीस इंच पर मार्क कर लेंगे। तो एक साइड ये फैब्रिक हमें पूरा मिल गया है, लेकिन एक साइड ये कम पड़ रहा है। तो जो नीचे का हमारा फैब्रिक है उसको हम लगाएंगे। तो इसके बाद हम इसकी कटिंग कर लेते हैं। सबसे पहले वेस्ट की कटिंग कर लेंगे। तो वेस्ट की कटिंग के लिए मैंने आधा इंच ऊपर से कट किया है क्योंकि ये सिलाई में भी जाएगा। और नीचे भी मैंने राउंड को कट कर लिया है। और अब जो फैब्रिक कम पड़ रहा है वहाँ पर हम इस बचे हुए फैब्रिक को इस तरीके से रखेंगे। तो इसमें से दो पीस आराम से कट हो जाएंगे। तो यहाँ पर हम ऊपर से इसको एक इंच एक्स्ट्रा लेंगे सिलाई के लिए, उसके बाद इसको कट करेंगे नीचे से। तो यहाँ पर हम इसको कट कर लेते हैं। तो ये मैंने इसको कट कर लिया है और अब इसको हम, ये फोल्डेड है इसलिए हम इसको बीच से भी कट कर लेंगे। तो ये टू पार्ट में हो जाएगा। और इसके बाद यहाँ पर हम इसको स्टिच कर देंगे। तो यहाँ पर इसको हम सिलाई लगा देते हैं दोनों तरफ। तो ये मैंने इसके ऊपर सिलाई लगा दी है। और अब हम मेन फैब्रिक पर इसकी कटिंग कर लेते हैं। तो इसको भी हम उसी तरीके से ट्रायंगल शेप में रखेंगे, एक बार फोल्ड करेंगे और फिर इसको ट्रायंगल शेप में रखेंगे। तो यहाँ पर ये मैंने इसको फोल्ड कर लिया है और अब हम कॉर्नर से इसको ट्रायंगल शेप में रखेंगे इस तरीके से, जैसे हमने पहले वाला फैब्रिक रखा है। तो अब हम अपनी कटिंग को इसके ऊपर रख देंगे और नीचे से हमें टू इंच एक्स्ट्रा लेना है क्योंकि हमें इसकी जो लेंथ है वो चालीस इंच चाहिए है। तो वेस्ट से तो हम इसको सेम टू सेम कट करेंगे और नीचे से हम टू इंच एक्स्ट्रा लेंगे बढ़ाकर।
नीचे से भी इसको कट कर लेते हैं। तो ये मैंने इसको कट कर दिया है और इसी तरीके से इस फैब्रिक में भी यहाँ पर ये जॉइंट आएगा, तो इसको भी मैंने कट कर लिया है और यहाँ पर जॉइंट भी कर लिया है। तो ये हमारे दोनों पार्ट कट हो चुके हैं। इस तरीके से इतना इसका घेर आएगा। इस फैब्रिक में बहुत ज़्यादा घेर दिखता है। इसके बाद अब इसमें हम सिलाई लगाएंगे साइड से। तो हम मेन फैब्रिक में और लाइनिंग पीस में अलग अलग सिलाई लगाएंगे। तो यहाँ पर मैंने ये सिलाई लगा दी है लाइनिंग पीस पर, ये इसका घेर आया है और ये मेन फैब्रिक पर भी सिलाई लगा दी है। इसके बाद हम दोनों फैब्रिक को वेस्ट से ज्वाइन कर लेंगे। तो ये मैंने मेन फैब्रिक को सीधा रखा हुआ है और इसके अंदर हम ये लाइनिंग पीस को डालेंगे और इसको भी हमें सीधा ही डालना है। और दोनों के जो राउंड है वेस्ट पर, उस पर हम सिलाई लगा लेंगे। यहाँ पर हम सिलाई लगा लेते हैं। तो नीचे से इसका घेर अलग अलग रहेगा, लेकिन ऊपर से हमें इस पर सिलाई लगानी है। तो ये मैंने वेस्ट पर सिलाई लगा दी है। यहाँ पर ये सिलाई लग चुकी है। इसके बाद हम इसका बेल्ट कट करेंगे। तो ये मैंने मेन फैब्रिक की और लाइनिंग पीस की पट्टियाँ कट की हैं। फाइव इंच इसकी चौड़ाई है और इसकी जो लेंथ है वो वेस्ट के हिसाब से है। इसके बाद हम मेन फैब्रिक को लाइनिंग पीस के ऊपर रखेंगे और दोनों तरफ से सिलाई लगा देंगे। ये मैंने दोनों तरफ से सिलाई लगा दी है और यहाँ पर साइड से भी सिलाई लगा देंगे। तो ये मैंने साइड से सिलाई लगा दी है। इसके बाद बेल्ट को skirt पर ज्वाइंट कर लेंगे। तो यहाँ पर ये मैंने skirt रखा है और बेल्ट को मैंने इस तरीके से सीधा ही रखा है। दोनों फैब्रिक सीधे हैं। अब इस तरीके से हमें बेल्ट को उल्टा करना है और इसके ऊपर चढ़ा देना है उल्टा skirt के ऊपर।
इस तरीके से मैंने इसके ऊपर ये चढ़ा दिया है। और अब हम वेस्ट पर सिलाई लगा लेंगे यहाँ से। तो ये मैंने यहाँ पर सिलाई लगा दी है और अब हम इसको सीधा कर लेते हैं। यहाँ पर इसको मैंने सीधा भी कर लिया है। इसके बाद ऊपर से हमने इसको फोल्ड कर दिया है हाफ हाफ इंच। और अब हम इसको इस तरीके से फोल्ड करेंगे। जो हमारा मार्जिन है उसके ऊपर से हम इसको रखेंगे और सिलाई लगा देंगे। तो यहाँ पर मैंने इसको सिलाई लगा दी है। और ये जो हमारा बेल्ट है वो एक या डेढ़ इंच का होगा। तो यहाँ पर मैंने इसको हल्का सा ओपन रखा है जिससे हमारी इलास्टिक इसमें जा सके। तो इसके बाद हम इसमें इलास्टिक डाल लेते हैं। नीचे से आप चाहें तो इसको पीकू भी करा सकते हैं या आप इसको डबल फोल्ड भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप इसको डबल फोल्ड कर लें या आप पीकू भी कर लें। लाइनिंग पीस को भी हम नीचे से डबल फोल्ड कर लेंगे। अब हम इलास्टिक इसमें डाल लेते हैं। इलास्टिक की जो लेंथ है वो मैंने ट्वेंटी नाइन इंच रखी है। तो अब हम इसको सेफ्टी पिन की हेल्प से बेल्ट के अंदर डाल देंगे और इलास्टिक के दोनों छोर पर हम सिलाई लगा लेंगे। इसके बाद जो नीचे का खुला हुआ हिस्सा है उसको भी हम सिल देंगे। तो ये मैंने इसको यहाँ पर रेडी कर दिया है। तो ये हमारा skirt बनकर रेडी हो चुका है। ये skirt बहुत ही अच्छा लगता है और इसको हम लहंगे की तरह भी पहन सकते हैं, क्योंकि आजकल हैवी लहंगे का ट्रेंड नहीं है, इसलिए हम इसे लहंगे के जैसे भी यूज़ कर सकते हैं। इसे हम टॉप के साथ पहन सकते हैं और शर्ट के साथ पहन सकते हैं और लहंगे की तरह भी यूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइए और सब्सक्राइब कीजिए मेरे channel master crafter को, साथ ही बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिए और मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लीजिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए डिज़ाइन के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।